नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको Netaji Subhas Chandra Bose के बारे में 10 महत्वपूर्ण बातें बताने जा रहा हूँ। कृपया वीडियो ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं हम आगे। Netaji Subhash Chandra Bose का जन्म उड़ीसा के कटक क्षेत्र में 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे में हुआ था। अपनी माता प्रभावती के चौदह बच्चे में netaji नौवीं संतान थे। netaji के पिता जानकीनाथ बोस कटक के एक मशहूर सरकारी वकील थे। netaji बीए की परीक्षा कलकत्ता विश्वविद्यालय से प्रथम श्रेणी में पास की थी। सन 1920 में netaji प्रशासनिक परीक्षा में चौथा स्थान प्राप्त करके उत्तीर्ण हुए थे। स्वामी विवेकानंद व अन्य से प्रभावित netaji 1921 में नौकरी से इस्तीफा दे दिए थे। netaji भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के वीर क्रांतिकारी नायकों में से एक थे। भगत सिंह को फांसी होने के बाद इनका गांधी जी से राजनीतिक मतभेद शुरू हो गया। लगभग चालीस हजार भारतीयों के साथ netaji ने 1943 में आज़ाद हिंद फौज बनाई थी। एक विमान दुर्घटना में 18 अगस्त 1945 को ताइवान में उनकी मृत्यु हो गई थी। दोस्तों, मेरा वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। नमस्ते।